हेलो फ्रेंड्स, तो गाइस आज Unboxing करने वाला हूं मैं Tripod stand की, जो मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि मैंने इसको भी परचेस किया है बोया माइक के साथ में, लेकिन ये पहले आ गया था। इसका वीडियो आप देख चुके होंगे और आपने नहीं देखी है इसकी Unboxing तो मैं यहाँ पे आई बटन पे दे दूंगा, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। तो आज हम देखेंगे इस Tripod stand की Unboxing, कितने में ये Tripod stand मुझे मिला है और ये कौन सा मैंने परचेस किया है, क्या है इसके अंदर खास फीचर्स और इसके अंदर क्या क्या हमें मिलने वाला है, वो सारी चीज़ इसके अंदर हम देखेंगे। तो चलिए गाइस फिर इसकी हम Unboxing करते हैं। ओके, तो गाइस ये है Tripod stand, इस बैग में आया है। ये कैरी बैग है, इसको आप कैरी भी कर सकते हैं इस तरीके से। इसके अंदर हैंडल भी दिया है और इसको मैं खोल के दिखाता हूँ। तो गाइस ये है मेन प्रोडक्ट Tripod stand. कुछ गिरा, ओके, तो ये गिरा था मोबाइल होल्डर। तो मोबाइल होल्डर होल्डर भी इसके साथ में मिला और इसका भी मैं निकालता हूँ। तो गाइस ये है Tripod stand जो मैंने परचेस किया है। एल्यूमिनियम मेटल का है और काफ़ी लाइट वेट है, यानी कि इतनी बड़ी साइज़ होने की होने के बाद भी ज़्यादा हैवी नहीं लग रहा है ये। तो गाइस इसकी जो लेंथ मैं आपको बता दूं कि इसकी लेंथ अभी देखेंगे तो ये कुछ अट्ठारह इंच तक आता है इसकी लेंथ, और अगर आप इसको पूरा एक्सटेंड कर देंगे तो ये टोटल पचपन इंच का हो जाएगा। तो मैंने जानबूझ के ये मंगाया, छोटा स्टैंड मेरे पास था जिससे मैं वीडियो अभी बना रहा हूँ, लेकिन ये मैंने इसलिए बनाया कि कभी कभी अगर खड़े होकर बनाना है वीडियो तो इस Tripod stand का यूज़ हो जाएगा। तो इसको अभी मैं रखता हूँ साइड में, पहले ये देख लेते हैं। ये है मोबाइल होल्डर। तो इस तरीके से ये मोबाइल होल्डर दिया है। यहाँ से जितना भी आपके मोबाइल का जो रहेगा विड्थ, उसके हिसाब से ये एडजस्ट होते जाएगा। पीछे यहाँ पे रबर टाइप का कुछ मटेरियल दिया गया है ताकि मोबाइल जो है वो स्लिप ना होए, अच्छे तरीके से पकड़े। और इस तरह भी रबड़ है, इसको आप वर्टिकली भी लगा सकते हैं और हॉरिजॉन्टली भी लगा सकते हैं।
तो इसको भी मैं रखता हूँ साइड में। और अब ये ट्राइपॉड की बात है, तो इसके अंदर आप साइज़ बड़ी छोटी भी कर सकते हैं। ये एक पहला साइज़ हो गया और इसको आप खोलते हैं तो ये एक दूसरा साइज़ हो गया है। तो इस तरीके से आप एडजस्ट कर सकते हैं, आपको अपने साइज़ के हिसाब से जितनी भी साइज़ चाहिए। आप यहाँ पे इसको लॉक कर देंगे तो ये लॉक हो जाएगा। ये अभी लंबा है, आपको इतना लंबा नहीं चाहिए, आपको इसको थोड़ा एडजस्ट करना है। उसको यहाँ पे लॉक कर दिए, ये लॉक सिस्टम ये लॉक सिस्टम है, लॉक कर दिए तो ये अभी लॉक हो गया है। तो ये अच्छा है, तो ये अच्छा है साइज़ के हिसाब से जो भी आपको साइज़ चाहिए वो साइज़ का यहाँ पे कर सकते हैं। तो ये है ट्राइपॉड स्टैंड। तो इस तरीके से ये हो गया। यहाँ पे लेवल ट्यूब भी दिया गया है जिससे आपको पता चलेगा कि अगर ये जो बबल्स रहता है, बबल्स बिल्कुल बीच में रहेगा तो आपको ये समझ में आएगा कि ये बिल्कुल हॉरिजॉन्टली इसको फिक्स कर दिए हैं। एक अमेज़न बेसिक करके भी आता है जो भी अच्छा है, जो वो भी अच्छा है, कुछ वो आठ सौ का आता है, लेकिन इसको मैंने परचेस किया है नौ सौ का, क्योंकि उसकी जो लेंथ है वो पचास इंच की है और इसकी जो लेंथ है ये पचपन इंच की है। तो जो मैक्सिमम साइज़ का है वो मैंने इसको ले लिया है। और इसके अंदर अच्छी बात यह है कि हर एक स्टैंड में, हर एक ट्राइपॉड स्टैंड में ये इसका बेसिक रहता है, यहाँ से उसका लेग्स लंबा होता है, लेकिन यहाँ पे इसका जो हेड है ये भी ऊंचा होता है। तो ये मुझे ज़्यादा अच्छा लगा, इसलिए मैंने इसको परचेस किया है। तो इस तरीके से आप इसको रोटेट करेंगे तो ये बड़ा होता जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो ये है इसका लास्ट पोजीशन, यानी कि इतना बड़ा हो गया है ये। और डिज़ाइन इसका काफ़ी अच्छा दिया गया है। यहाँ पे आपको मैं दिखा दूँ कि यहाँ पे ये थ्रेड जैसा बना हुआ है, इसकी वजह से ये जब इसको रोटेट करते हैं तो ये ऊपर नीचे होता है। अभी ये नीचे हो रहा है। तो ये चीज़ मुझे ज़्यादा अच्छी लगी है, इसलिए इस तो इसकी वजह से मैंने ये वाला परचेस किया है। तो गाइस, और मैं इसका फीचर्स बता देता हूँ एक एक करके, ताकि आपको यूज़ करने में कोई भी तकलीफ़ ना हो। अगर आप देखना चाहते हैं कि इसको किस तरीके से यूज़ करेंगे, मीन्स क्या क्या चीज़ इसके अंदर दिया गया है, तो पहले मैं इसको बंद कर लेता हूँ ताकि आसानी से मैं आपको समझा सकूँ। तो ऐसा है कि यहाँ पर एक ये हैंडल दिया है, ये हैंडल को आप ऊपर नीचे कर सकते हैं, जहाँ भी जैसा भी आपको शूट करना है, चाहे आप फ्रंट पे रखें या अगर आप किसी का शूट कर रहे हैं तो उस तरीके से आप इसको ऊपर नीचे कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये ऑटोमेटिक थोड़ा सा टाइट है ताकि ये हिले ना ज़्यादा, इसलिए। और दूसरा है कि अगर आपने आ, कि अगर आपने यहाँ पे मोबाइल को माउंट कर दिए, उसके बाद आप इसको थ्री सिक्सटी रोटेट भी कर सकते हैं, जैसा आपको शूट करना है इस तरीके से। इस तर, इस तरीके से यहाँ पे ये रोटेट भी होता है। और जिस पोजीशन पे आपको रहन देना है उसके बाद ये जो दिया हुआ है इसको आप टाइट कर देंगे। जब इसको टाइट कर देंगे आप तो ये ऊपर नीचे तो मूव होगा, लेकिन हॉरिजॉन्टली मूव नहीं होगा, क्योंकि यहाँ से हमने इसको टाइट कर दिए है। तो थोड़ा सा इसको ढीला ही रखने का, ताकि अगर आपको कुछ शूट करना है, कुछ ऐसा कैप्चर लेना है तो ये हो सके, ठीक है। अब दूसरा हम आपको बता दूं कि ये तो हो गया इस तरीके से। ये जो आपको मिला है मोबाइल माउंट, तो ये आप इस तरीके से भी इसको रख सकते हैं और दूसरा आप इस तरीके से भी रख सकते हैं। अगर आपको हॉरिजॉन्टली वीडियो बनाना है तो आपको इस तरीके से रख के वीडियो बना सकते हैं। और अगर आपको वर्टिकली कुछ वीडियो बनाना है तो आप इसको सीधा करके यहाँ पे आप इसको लगा देंगे मोबाइल होल्डर को, तो आप इसको वर्टिकली भी शूट कर सकते हैं। और ये जो है, ये जो मूवमेंट है इसको भी आप लॉक कर सकते हैं। यहाँ पे है ये लॉक सिस्टम दिया गया है, इसको आप अगर टाइट कर दिए तो फिर ये यहाँ से हिलेगा नहीं। ओके, और इसको अगर, अगर सीधा करना है आपको, थोड़ा इसको ढीला करना पड़ेगा तो ये मूव होना शुरू हो जाएगा। ये हो गया। और मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे आपको जब देखेंगे, यहाँ पे आप दो चीज़ दिखेगी। यहाँ पे एक तो ये स्क्रू रहेगा और दूसरा ये ना सपोर्ट के लिए है, इसको आप दबाएंगे तो ये दबता भी है। तो कैसा है कि जैसे आप इसको यहाँ पे इसको माउंट कर दिए इस तरीके से, ये इस तरीके से माउंट हो गया। तो ये होने के बाद क्या होता है कि यहाँ पे जो पीछे आप देखेंगे ये इसका सपोर्ट रहता है, ये हिलने नहीं देता है, इसको अच्छे तरीके से पकड़ के रखता है, इसलिए ये चीज़ दिया गया है। और तो इस तरीके से आप मोबाइल को लगा सकते हैं। आपकी मोबाइल की विड्थ कितनी भी हो ये एडजस्टेबल है, आपके मोबाइल के हिसाब से ये बैठ जाएगा। ये हो गया। और दूसरी चीज़ कैसा है कि यहाँ पे ये एक और लॉक दिया गया है, ये जो आप देख ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे एक और लॉक दिया गया है। इसको जैसे ही आप यहाँ पे ऐसा करेंगे तो ये चीज़ आप निकाल सकते हैं, ये चीज़ निकल गई है। और फिर से इसको लगाना भी ईजी है, यहाँ पे रख देना है और इसको छोड़ देना है, तो ये लॉक हो गया। तो ये चीज़, ये फंक्शन है इसके अंदर जो मुझे काफ़ी पसंद आया। तो I hope guys आपको ये ट्राइपॉड अच्छी लगी होगी। अगर ये आपको ये परचेस करना रहेगा तो मैं इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाके इसको परचेस कर सकते हैं। काफ़ी लाइट वेट है और इसका हाइट जो है वो पचपन इंच का है। तो I hope guys आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो इसे लाइक कर दे, शेयर कर दे और आप मेरे चैनल पर नए आए तो इसे सब्सक्राइब कर दे। तो चलिए गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।